नमस्कार दोस्तों, आज मुझे इस विषय की चर्चा करने की आवश्यकता क्यों पड़ी? इसका मुख्य कारण यह है कि जब परिस्थितियाँ सामान्य होती है तो लोग मदद करते हैं। जब परिस्थितियाँ सामान्य नहीं होती है तो लोग पीछे मुड़ जाते हैं। इसका उदाहरण मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। अमेरिका एक और अपने आप को शक्तिशाली देश बताता है और जब किसी देश की समस्या होती है तो सुझाव देता है। पिछले वर्ष जब विश्व कोरोना महामारी से जूझ रहा था, अमेरिका भी इससे अछूता नहीं था। हजारों लाखों व्यक्ति इस महामारी से प्रभावित थे। उस समय अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने भारतवर्ष से मदद मांगी। भारतवर्ष के माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने मदद की। पाँच करोड़ डोज भारतवर्ष से भेजा गया, जो हाइड्रोक्लोरोक्वीन भेजा गया, क्योंकि भारत जैसे देश में इस दवाई का प्रयोग मलेरिया के लिए किया जाता है। उस समय America Bharatvarsh को धन्यवाद दिया और आज भारतवर्ष को जब रॉ मटेरियल की आवश्यकता पड़ी तो अमेरिका के जो अभी वर्तमान में राष्ट्रपति हैं, डिफेंस प्रोडक्शन एक्ट लागू कर दिया है, जिससे रॉ मटेरियल भारतवर्ष को नहीं भेजा जा सकता है। यह कितनी दुर्भाग्य की बात है।
इससे तो स्वार्थीपन दिखता है कि जब अमेरिका को ज़रूरत पड़ी तो उसने भारतवर्ष से मदद मांगी। आज जब भारतवर्ष में कोरोना संक्रमण तेज़ी से फैल रहा है और कोरोना टीका बनाने में जो रॉ मटेरियल की आवश्यकता है, वो अमेरिका नहीं दे रहा है और उसने डिफेंस प्रोडक्शन एक्ट लगा दिया है। तो इस तरह से देखा जाए तो सही कहा गया है कि जब परिस्थितियाँ सामान्य होती है तो लोग मदद करते हैं और जब परिस्थितियाँ सामान्य नहीं रहती है तो लोग पीछे मुड़ जाते हैं। इससे हमें यह सीख मिलती है कि पहले अपने आप को सुरक्षित रखें, तभी दूसरों को सहयोग करें। भारतवर्ष में यह नीति है कि अगर सरकार भी बदलेगी तो हमारी नीति नहीं बदलेगी। यह एक बड़ी बात है। इस बात को दूसरे देश को भी समझना चाहिए और भारतवर्ष जैसा व्यवहार बनाकर रखना चाहिए। यही हमें सीख मिलती है। हम अपने आप को सही रखें, मदद तभी करें जब हम सुरक्षित हों, तभी हम दूसरों को मदद करें, ऐसा अमेरिका से हमें सीख मिली है। इस बात को ध्यान में रखना होगा और अपने आप को सुरक्षित रखना होगा। धन्यवाद।